नमस्कार दोस्तों, Diet & Fitness में आपका एक बार फिर से स्वागत है। मेरा नाम है डाइटिशियन आकांक्षा और आज की वीडियो में हम देखने वाले हैं ये LDL और HDL cholesterol जो होता है वो क्या होता है और इसे डाइट के साथ, आहार के साथ Control कैसे करना है। तो चलिए दोस्तों, बिना किसी देरी के शुरू करते हैं आज का हमारा वीडियो। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले, आगे बढ़ने से पहले मैं एक चीज़ आपको याद दिलाना चाहूँगी कि अगर आप मेरे चैनल पे नए हो और अपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो सबसे पहले बुरा cholesterol जो होता है उसके बारे में हम देखते हैं, फिर अच्छा cholesterol जो होता है उसके बारे में हम बात करेंगे। तो LDL यानी कि लो डेंसिटी लाइपोप्रोटीन, इस, ऐसे इसका फुल फॉर्म आ जाता है। और LDL cholesterol जो है वो थोड़ा बुरा cholesterol हमारे शरीर में माना जाता है। अब ये क्यों? क्योंकि ये क्या करता है, लाइपोप्रोटीन जैसे मैंने कहा, तो ये cholesterol को लिवर से जो आर्टरीज होती है हमारी, रक्त की वाहिका जो होती है उसकी तरफ लेके जाता है और वहाँ पे क्या हो सकता है, वहाँ पे ये जम सकता है जाके। तो ज़्यादा मात्रा में अगर ये LDL के लेवल्स आपके बढ़ जाते हैं तो ये जो cholesterol है वो आपकी आर्टरीज़ में जम जाता है। और जैसे कि आपको पता होगा कि प्लाक, ऐसी एक टर्म यूज़ की जाती है इसके लिए, प्लाक फॉर्मेशन, यानी कि ये मोम जैसा होता है, जो cholesterol जो होता है मोम जैसा एक सब्सटेंस या फिर पदार्थ होता है। तो अगर आप सोच सकते हो एक आध पाइपलाइन अगर हम कंसिडर करें तो पाइपलाइन में जैसे कचरा जमा हो जाता है या फिर जैसे ग्रीस आप इमेजिन कर सकते हो जो इंजन ऑयल में वगैरह, इंजन में वगैरह हम इस्तेमाल करते हैं, तो ग्रीस की तरह आपकी जो पाइपलाइन है उसमें ये धीरे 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 करके जमने लगता है। और फिर क्या हो जाएगा, वहाँ पे इतना ज़्यादा प्लाक फॉर्मेशन अगर हो जाएगा तो जो भी आप वो पाइपलाइन जैसे हम कंसिडर करें तो पानी का जो प्रवाह होगा पाइपलाइन से वो रुक जाएगा। उसी प्रकार से हृदय की तरफ या फिर कोई भी ऑर्गन की तरफ हमारे जाने वाला जो रक्त प्रवाह होता है उसमें ये जो प्लाक होता है वो कहीं ना कहीं प्रॉब्लम डालता है, कहीं ना कहीं बाधा डाल देता है। और फिर उसी के कारण आपको पता होगा कि हार्ट अटैक है, हार्ट स्ट्रोक है या फिर ब्रेन स्ट्रोक, दिमाग के स्ट्रोक का भी इसके कारण खतरा हो सकता है। हार्ट स्ट्रोक और ब्रेन स्ट्रोक के साथ साथ शरीर के काफ़ी जो हमारे अहम अंग होते हैं, जैसे कि किडनी आपकी हो गई, उसकी तरफ भी ब्लड फ्लो को ये कम कर सकता है, रिड्यूस कर सकता है। और फिर उसके कारण ऑक्सीजन का जो सप्लाई होता है वो यहाँ पे हमारे जो मुख्य अंग होते हैं शरीर के उनकी तरफ कम हो जाता है। तो आप सोचते हो कितना ज़्यादा ये खतरनाक साबित हो सकता है। इसीलिए LDL की जो लेवल है वो लिमिट से बढ़नी नहीं चाहिए। यानी कि आपको वहाँ पे पता चलेगा अगर आप रिपोर्ट देखते हो कोई भी एक नॉर्मल, तो नॉर्मल रेंज के ऊपर LDL जो भी जाता है तो डॉक्टर भी थोड़ा सा आपको ये कर देते हैं, इशारा कर देते हैं कि थोड़ा सा आप डाइट है या फिर अपनी लाइफस्टाइल चेंज करने की ज़रूरत है।
तो ये तो रहा LDL cholesterol के बारे में। अब हम बात करेंगे HDL cholesterol यानी कि हाई डेंसिटी लाइपोप्रोटीन, ऐसा इसका फुल फॉर्म आ जाता है HDL के बारे में। अब हम देखेंगे तो HDL जो है वो good cholesterol यानी कि हमारे शरीर में से अच्छा cholesterol माना जाता है। तो इसीलिए HDL के लेवल जो होते हैं आपके ब्लड रिपोर्ट्स में वो ज़्यादा होने ज़रूरी है। HDL एक लिमिट से कम नहीं होना चाहिए। और ये HDL क्या करता है, जैसे LDL का काम था उसके ऑपोजिट हम कह सकते हैं, उससे उल्टा ये काम करता है, यानी कि अतिरिक्त cholesterol जो होता है अपने आर्टरीज़ में या फिर पूरे सिस्टम में कहीं पे भी अतिरिक्त cholesterol जो जमा होता है उसे ये वापस से ले जाता है हमारी लिवर की तरफ, और लिवर से वो बाहर एलिमिनेट हो जाता है, हमारे शरीर से बाहर निकाल दिया जाता है। तो इसीलिए ये HDL बहुत ही इम्पोर्टेंट यहाँ पे हमारे शरीर में काम कर रहा है। लेकिन अगर आप देखो दोस्तों तो बहुत ज़्यादा मात्रा में तो ये HDL है वो पूरा जो cholesterol है, अतिरिक्त cholesterol है, वो बाहर नहीं निकाल पाएगा। तो इसीलिए हमारा डाइट, जैसे मैंने दो फैक्टर्स बताए, एक तो लिवर प्रोड्यूस करती है और दूसरा जो है वो डाइट, हमारा आहार काफ़ी अहम होता है। तो इसीलिए डाइट से आप LDL लेवल कम करने कर सकते हो या फिर HDL लेवल बढ़ा सकते हो। यानी कि ऐसा नहीं है कि एक पदार्थ खा लिया तो इमीडिएटली आपके रिजल्ट्स अच्छे आ जाएंगे, लेकिन धीरे धीरे, क्योंकि लाइफस्टाइल चेंजेस, जैसे मैं कहती हूँ कि लाइफस्टाइल चेंजेस होना बहुत ज़रूरी है। एक दिन या फिर महीना भर एक मैंने डाइट कर लिया cholesterol मैनेजमेंट का, फिर मेरा cholesterol ठीक हो गया और उसके बाद में मैंने वापस से जंक फूड है या फिर जो भी है खाना चालू कर दिया, ऐसे ये नहीं चलता है। धीरे धीरे आपको जो आदतें लगती है, जो आदत अच्छी होनी चाहिए, अच्छी चीज़ें खाने की, जंक फूड से ज़्यादा दूर रहने की। मैं हमेशा कहती हूँ कि ऐसे कुछ नहीं है कि आप बिल्कुल जंक फूड को छुए मत या फिर बिल्कुल भी नहीं खा सकते हो, सही मात्रा में या फिर कभी-कभार ज़रूर खा सकते हो। लेकिन अब हम बात करते हैं कि ये LDL का स्तर जो है वो कम कैसे किया जाए डाइट के साथ और HDL का स्तर बढ़ाया कैसे जाए। तो सबसे पहले तो दोस्तों हम देखेंगे रिफाइंड कार्ब्स जो होते हैं, रिफाइंड कार्बोहाइड्रेट्स हो गया और ज़्यादा शुगरी यानी कि ज़्यादा मीठे पदार्थ जो होते हैं, शक्कर से भरपूर पदार्थ होते हैं, वो आपको कम कर देने हैं आहार में, क्योंकि इसके कारण HDL के जो लेवल है, HDL का जो स्तर है वो कम हो जाता है शरीर में। तो जैसे मैंने बताया HDL का स्तर हमें ज़्यादा रखना है हमारे शरीर में क्योंकि वो अच्छा cholesterol है। तो इसमें क्या आता है अब रिफाइंड कार्बोहाइड्रेट यानी कि ख़ास तौर पे जो मैदे के पदार्थ बनते हैं अलग-अलग प्रकार के, उनसे आपको दूर रहना है। और शुगरी प्रोडक्ट्स में जैसे आपको पता है कुकीज़ हो गया या फिर डोनट्स है, पेस्ट्रीज़ है, जो भी अलग-अलग प्रकार के पदार्थ बनते हैं। और यही पदार्थ अगर आप देखो तो ज़्यादा तौर पे मैदे से बनते हैं। तो थोड़ा सा बेकरी प्रोडक्ट्स में यहाँ पे कहूँगी कि बेकरी प्रोडक्ट होता है, अलग-अलग प्रकार के पफ वगैरह आते हैं, वो सबसे थोड़ा सा अगर आप दूर रहो तो सबसे पहले तो HDL कम जो होता है शरीर में से उसे हम कम कर सकते हैं, यानी कि रोक सकते हैं उस प्रोसेस को।
ठीक है, फिर उसके बाद HDL का स्तर बढ़ाने के लिए अलग पदार्थ और पदार्थ मैं बताना चाहूँगी। उसमें सबसे पहले तो फल और ताज़ी सब्जियाँ लेना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। इनमें फ़ाइबर की मात्रा भी काफ़ी अच्छी होती है, तो ये पूरे हमारे हृदय के स्वास्थ्य के लिए और पूरी शरीर के स्वास्थ्य के लिए काफ़ी ज़्यादा अच्छा रहता है। तो अलग-अलग प्रकार के सीजनल फल हो गए, फिर सब्जियाँ आप अलग-अलग प्रकार की ले सकते हो, बीन्स अलग-अलग प्रकार के जो आते हैं वो भी आप ले सकते हो, और साबुत अनाज यानी कि होल ग्रेन्स जो होते हैं वो अपने आहार में ज़्यादा रखने हैं। मैदे में यही कमी होती है, मैदे में फाइबर है या फिर न्यूट्रिएंट्स जो होते हैं, पोषक तत्व होते हैं, उनकी कमी होती है। लेकिन वही आप साबुत अनाज खाते हो, गेहूँ, चावल, ज्वार, बाजरी या फिर ओट्स जैसे पदार्थ अगर आप खाते हो तो उसमें एक तो फाइबर की भी मात्रा अच्छी होती है और उसी के साथ साथ बाकी जो खासतौर पे बी विटामिन्स है या फिर बाकी के मिनरल्स है उसकी मात्रा इसमें काफ़ी अच्छी होती है। तो इसी के कारण ये हमारे शरीर का HDL cholesterol का स्तर बढ़ाने के लिए काफ़ी मदद करता है। अब देखते हैं कि LDL जो बढ़ता है, जो बुरा cholesterol बढ़ता है हमारे शरीर में, उसे कम करने के लिए आप क्या खा सकते हो। तो उसमें सबसे पहले तो हाई फाइबर फूड्स, जैसे मैंने कहा, जो कि आपका HDL बढ़ाने के लिए और उसी के साथ साथ LDL कम करने के लिए मदद करेंगे। तो इसमें वापस से फल हो गए, सब्जियां हो गई, साबुत अनाज हो गए, ये वैसे भी आपको अपने आहार में लेना है। डेयरी प्रोडक्ट्स की अगर हम बात करें तो थोड़ा लो फैट डेयरी प्रोडक्ट्स जो होते हैं, यानी कि कम फैट वाले, कम वसा वाले जो डेयरी प्रोडक्ट्स हैं, लो फैट दही आता है या फिर आप टोन्ड मिल्क का इस्तेमाल कर सकते हो, या फिर रेगुलर मिल्क, रेगुलर दूध अगर आप लेते हो तो उसमें से मलाई वगैरह हटा के उसका इस्तेमाल कर सकते हो। सबसे बुरी चीज़ यहाँ पे मैं बताना चाहूँगी, प्रोसेस्ड मीट जो होता है अगर आप खाते हो तो उसकी मात्रा आप कम कर दें। अगर हो सके बहुत ज़्यादा आपके LDL लेवल्स बढ़े हैं तो थोड़े समय तक अगर आप प्रोसेस्ड वाला मीट बंद कर पाओ तो भी ज़्यादा अच्छा रहेगा। प्रोसेस मीट मतलब जो ख़ास तौर पे सुपरमार्केट में वगैरह पैकेट्स में हमें मिलता है वो है। फ्रेश मीट आप ज़रूर खा सकते हो, चिकन है या फिर जो भी आपको पसंद है, फ़िश है, मछली का ऑप्शन मैं ज़्यादा अच्छा रहेगा ऐसे कहूँगी, ये आप ज़रूर खा सकते हो। लेकिन जो प्रोसेस्ड मीट आता है उसकी मात्रा थोड़ी कम कर देनी है, क्योंकि उसी के कारण से HDL जो, सॉरी LDL जो होता है, यानी कि बुरा cholesterol जो होता है हमारे शरीर में, वो बढ़ जाता है। उसके बाद प्यूफा यानी कि पॉली अनसैचुरेटेड फैटी एसिड, यानी कि एक प्रकार का फैट जो होता है, मैं बताती हूँ आपको वो क्या होता है। ये जो इस प्रकार का जो फैट होता है म्यूफा और प्यूफा, ये हमारी सेहत के लिए अच्छा होता है। तो ज़्यादातर सैचुरेटेड फैट्स या फिर बाकी चीज़ें खाने से अच्छा है आप ज़्यादातर नट्स हो गए, यानी कि सूखा मेवा हो गया, बीज हो गए अलग-अलग प्रकार के, तिल के बीज है या फिर कद्दू के बीज आते हैं या फिर सूरजमुखी के बीज आते हैं, ये आप थोड़ा सा अपने आहार में ले लें तो वो भी LDL की मात्रा कम करने के लिए काफ़ी मदद करता है। क्योंकि प्यूफा और म्यूफा जैसे मैंने बताया दो टाइप के ये फैट्स होते हैं, ये काफ़ी हेल्दी रहते हैं हमारे हार्ट के लिए या फिर हमारी सेहत के लिए, यानी कि cholesterol हमारा मैनेज करने के लिए।
और उसी के साथ साथ सल्फ़र कंटेनिंग जो कंपाउंड्स होते हैं, जिन कंपाउंड्स में सल्फ़र की मात्रा होती है, जैसे कि एलिसिन नाम का जो तत्व होता है लहसुन के अंदर पाया जाता है। तो लहसुन इसीलिए बोलते हैं कि जिन जिन लोगों का cholesterol हाई आता है उन्होंने एक कच्ची जो कली होती है लहसुन की वो रोज़ सुबह चबा के खानी चाहिए, क्योंकि उसमें जो एलिसिन नाम का तत्व होता है वो LDL को कम करने के लिए मदद करता है। उसी के साथ साथ प्याज जो होता है वो भी आप ज़रूर खा सकते हो, कच्चा प्याज अपने आहार में सलाद के तौर पे ले सकते हो। उसके बाद दोस्तों मैं जैसे मैंने आपको कहा कि लाइफस्टाइल बदलना ज़रूरी है, आपको डॉक्टर भी बोलेंगे कि लाइफस्टाइल आप चेंज करें थोड़ा सा, क्योंकि ये सब जो होता है हार्ट के प्रॉब्लम्स है, cholesterol हाई होना है, ये लाइफस्टाइल डिजीज़ेस में हम काउंट करते हैं। तो इसका मतलब क्या है, आपका जो जीवन शैली है वो काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण रहती है यहाँ पे। तो सबसे पहले मैं यहाँ पे बताना चाहूँगी, स्मोकिंग की अगर आपको आदत है, धूम्रपान करने की आदत है, तो उसे छोड़े, उसे छोड़ना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। उसी के साथ साथ एक्सरसाइज बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। कोई भी एक प्रकार की एक्सरसाइजेस आप कर सकते हो जो भी आपको पसंद है, क्योंकि बहुत बार मैं कहती हूँ कि डाइट का अपना फ़ायदा होता है, अपना बेनिफिट होता है और एक्सरसाइज का अपना बेनिफिट होता है। बहुत लोगों को ऐसा लगता है कि मैं डाइट कर लूँगा लेकिन एक्सरसाइज के लिए मेरे पास समय नहीं है, तो ऐसे नहीं चलता है। आपका डाइट जितना इम्पोर्टेंट होता है उतनी ही ज़्यादा आपकी एक्सरसाइज भी इम्पोर्टेंट होती है। तो एक्सरसाइज हल्की फुल्की जो भी आपको पसंद है वो करना भी बहुत आवश्यक है। एक्सरसाइज करने से और एक फ़ायदा क्या होगा आपको, आपका वेट, आपका जो वज़न है वो नियंत्रित रहेगा। बहुत बार आपने देखा होगा कि जिनका वज़न ज़्यादा है या फिर वज़न बढ़ गया है तो उसके बाद ये सारी प्रॉब्लम्स चालू हो जाती है, cholesterol के लेवल्स ऊपर नीचे हो जाते हैं। तो इसीलिए वज़न नियंत्रण में रखना काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है। तो ये सारा जो मैंने अभी बताया, डाइट है या फिर एक्सरसाइज है, ये सारी चीज़ें मिलके आपको वज़न कम करने के लिए भी मदद करेंगी। आज के वीडियो के लिए बस इतना ही। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करना बिल्कुल भी ना भूलें और अपने दोस्तों के साथ ये वीडियो शेयर भी करें। हम मिलते हैं अगली वीडियो में। Good bye.